अब आते हैं इस सवाल पर कि भारत और इंडिया में से क्या सही है सम्विधान सभा में इस पर खूब बहस हुई थी यह हमारे सम्विधान का अनुच्छेद एक है और उसमें लिखा हुए इंडिया, that is भारत, shall be a union of states बड़ी इंट्रेस्टिंग बात है कि उससे में debate थी कि भारत का नाम भारत रखे या इंडिया रखे कुछ लोग ने आर्या वरत भी कहा, कुछ ने हिंदुस्तान कहा, सब नाम चले अंत में सहमती बने कि नहीं भारत और इंडिया ही ठीक है नेहरू जी ने खुल के तो नहीं पर नेहरू जी के परस्पेक्टिव से जो बात वहाँ पर ज्यादा आई वो यह थी कि हमारे सम्विधान के बनने की प्रक्रिया में जो बहुत सारे एक्ट थे जो अंग्रेजों ने बनाये थे जैसे इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 का है 1935 का एक्ट था उन सब में इंडिया का इससे माल था उस समय के भारत की तरफ से जो समझोते अंतराश्टि थे उन सब में इंडिया नाम था पश्चिम की दुनिया हमें इंडिया के नाम से जानते थी अमेरिका हो फ्रांस हो प्रस्पेक्टिव में चीज़ों को देखना है पूरे दुनिया से संभाद करना है क्योंकि उनकी रुची अंतराश्टी मुद्दों में ज्यादा थी बहुत ज्यादा थी मेरे ख्याल से इन सब वज़ों से तय हुआ कि हम अपना नाम इंडिया रखेंगे पर इंडिया के बराबर महत्तु भारत का भी रहेगा तो लिखा गया इंडिया डेटिस भारत इंडिया जो की भारत है राज्यों का एक संग होगा चार दिन पहले की बात है मैं हॉलेंड में एक टेक्सी में बैठा हुआ था इंट्रेस्टिंग मत सोच के देखिए टेक्सी का ड्राइवर मुरको का रहने वाला था उसको जैसी पता लगा मैं भारत से हूँ उसने मुझसे यही सवाल पूछा उससे को कि यूर फ़म इंडिया मैंने का येस वी आर लिस्टिंग टूए डिवेट इंडिया और भारत वट डू यू थिंक मैं बड़ा चक्रित की यह मुरको का आदमी हॉलेंड में रहता है इसके मन में यह सवाल आ रहा है तो मैंने का कि ये तो राजनीतिक कारणों से हुआ है लेकिन बात अपने आप में सही है मैंने का जैसे बॉम्बे मुंबई हुआ मुझे खुशी हुई क्योंकि मुंबई की आबादी के लिए मुंबई में जो मज़ा है वो बॉम्बे में नहीं है बॉम्बे तो अंग्रेजों नाम दिया था कोलकाता को कलकटा अंग्रेजों ने किया तो बंगाल के लोगों ने कोलकाता कर दिया उसको डेल ही को दिल्ली के लोगों ने दिल्ली कर दिया दिल्ली ही बना के रखा हुआ है डी आई डबल लाई यह होना चाहिए कहे के डेल ही भाई हम क्यों डेल ही बोलेंगे डेल ही यह सारे तरक अगर सही है अगर बर्मा का नाम म्यामार होना सही है क्योंकि उनकी जंता की आवास् शर्षिलंका बोलती है तो मेरे मन में सवाल बड़ा साफ आता है कि भारत इंडिया क्यों होना चाहिए मैं फिर सबस्ट कर दूं मैं सरकार के पक्षमें बोल रहा हूं मुझे उनसे रतिभर मतलब नहीं मैं विचार की बात कर रहा हूं और मैं जब सम्मिजान पढ़ाय करता था अनुच्छे देख पढ़ाते हुए मैं हमेशा बोलता था कि मुझे चुबन होती है यह पढ़ते हुए कि इंडिया देट इस भारत दोनों ही हूं बोले अच्छा अच्छा यह मामला है अब समस्क्राइब फिर बोले कि बड़ी इंट्रेस्टिंग बात है हमारा नाम मौरक्को पढ़ गया फ्रेंच लोगों की वज़ा से मौरक्यों के लोग मौरक्यों को मगरिब बोलते हैं और जब मैं सौधियर अभी आ गया सौध मगरिब की आबादी खुद को मगरिब कहके खुश है तो उसे फ्रेंच लोगों की वज़े से मौरक को क्यों कहा जाए इंडिया शब्द वेस्ट में दिया और बुरे भाव से दिया उनकी नजर में इंडियन होने का मतलब है बहुत पिशड़ा हुआ होना रेड इंडियन् मैं इस पक्ष में हूँ कि देश का नाम देश की भाषा में होना चाहिए और देश की भाषा भारत के पक्ष में हैं आप इंडिया भी रख लेजिए इंडिया देट इस भारत के बदले भारत देट इस इंडिया मेरी पहली पसंद होगी मुझे इंडिया से दिक्कत नहीं ह पर भारत मेरी पहली मुहबत है